हेलो एवरीवन, हमारे कई स्टूडेंट्स के कमेंट आए थे कि मैम अगर jrf हो जाता है तो क्या गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन पक्का हो जाता है कि गवर्नमेंट एडमिशन यूनिवर्सिटी में अगर हम अप्लाई करेंगे तो एडमिशन हो जाएगा। और इसके साथ साथ इस वीडियो में जानेंगे कि jrf अगर हम PhD में एडमिशन नहीं लेते हैं तब भी हमें फेलोशिप मिलेगी या नहीं मिलेगी, और उसके साथ साथ कि मैंने गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन क्यों नहीं लिया, इसके पीछे क्या वजह थी। इन सभी सवालों को, सवालों के जवाब मिलेंगे आपको इस वीडियो में। तो सबसे पहले तो आप ये बात जान लो कि jrf यानी कि जूनियर रिसर्च फेलोशिप आपको तभी मिलती है जब आप एमफिल या PhD में एडमिशन ले लेते हो, और वो भी jrf होने के थ्री इयर्स के अंदर अंदर हमें एडमिशन लेना होता है। और प्राइवेट यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी कोई मैटर नहीं करती कि भाई आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी से कर रहे हो या गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से कर रहे हो। अब अगर आपका jrf हो जाता है तो क्या इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन हो जाएगा, यानी कि जहाँ भी आप अप्लाई करोगे वहीं पर आपका एडमिशन हो जाएगा? ये बिल्कुल श्योर नहीं है, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि jrf जो है वो बहुत ही कम कैंडिडेट्स होते हैं, लेकिन आप ये देखना एमफिल और PhD की सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में सीट कितनी होती हैं, ठीक है, तीन सीट, चार सीट, बहुत ही कम सीट निकलती हैं। तो और वहाँ पर अगर आप इंटरव्यू देने के लिए जाओगे, क्योंकि jrf कैंडिडेट्स को एग्ज़ाम देना कंपलसरी नहीं होता, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है कि उन्हें एंट्रेंस एग्ज़ाम देना है या नहीं देना है। तो कई बार उन्होंने ये पढ़ा है कि jrf को डायरेक्ट एडमिशन मिलेगा इस गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में, तो स्टूडेंट्स ये समझ बैठते हैं कि भाई अगर आपका jrf हो गया है तो आपका गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन श्योर हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है, उसके लिए भी आगे बहुत ही सारा प्रोसीजर होता है। आपके ग्रेजुएशन में भी मार्क्स अच्छे होने चाहिए, उसके साथ साथ आपके जो इंटरव्यू हैं उसमें भी अच्छे मार्क्स आने चाहिए। और इंटरव्यू में तो आपको पता ही है कि किस तरह से मार्क्स लगाए जाते हैं। और फिर यही क्वेश्चन आता है, jrf का गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन से कोई रिलेशन नहीं है कि भाई jrf, हाँ ये है कि एंट्रेंस एग्ज़ाम के जो पॉइंट होते हैं वो आपके अच्छे लग जाते हैं, और इसके साथ साथ अगर पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके मार्क्स अच्छे हैं, ग्रेजुएशन में भी अच्छे हैं, क्योंकि उनका ट्वेंटी परसेंट और टेन परसेंट का रेशो लगता है, तो आपके मिल के अच्छे मार्क्स हो जाते हैं और तब अगर आपकी इंटरव्यू में कोई जान पहचान या सिफारिश नहीं है तब भी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इससे क्या हो जाता है कि उन मार्क्स को कोई कम नहीं कर सकता, लेकिन जो इंटरव्यू हैं उसमें आपको ज़्यादा अच्छे मार्क्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप फाइट कर सकते हो। और मैंने क्यों नहीं लिया गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से PhD क्यों नहीं की? देखो, सब चाहते हैं कि उनका एडमिशन गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में हो जाए। एक तो फ़ीस भी बहुत ही कम होती है, तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से भी कुछ बच्चे रह जाते हैं PhD करने से, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है। और दूसरा, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ को प्रेफरेंस भी दी जाती है, ये हमने सुना है। अभी तक देखो, अगर कहीं पर इंटरव्यू देंगे तब पता चलेगा। तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ को प्रेफरेंस दी जाती है अगर आप इंटरव्यूज़ वगैरह देने जाते हो। और उसके साथ साथ गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में फ़ीस भी बहुत कम होती है, लेकिन प्राइवेट यूनिवर्सिटी में फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है। तो हमने गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में कई बार अप्लाई किया बट एडमिशन नहीं हुआ, तो हमने अपना प्राइवेट यूनिवर्सिटी में ही बेटर समझा। और शायद ये फ़ैसला भी एक तरह से सही ही था, क्योंकि हमारे जो यूनिवर्सिटी है वो बहुत ही अच्छी यूनिवर्सिटी है, जानी मानी यूनिवर्सिटी है और बहुत ही अच्छे वहाँ पर टीचर्स हैं। और अगर आप और ज़्यादा कुछ जानना चाहते हो और jrf फेलोशिप का कोई मैटर नहीं करता है कि आप प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में हो या गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में, jrf फेलोशिप आपको सेम मिलती है, क्योंकि jrf फेलोशिप कोई कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं देता, वो यूनि वो हमारी फेलोशिप ugc से आती है, तो उनमें उनका कोई रोल नहीं है। बस फ़र्क इतना है कि आपको एक दो क्लास दे दी जाती हैं, आपको थोड़ा सा वर्कलोड लेना पड़ता है। तो ये थी डिटेल इन्फॉर्मेशन। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन से कोई रिलेशन नहीं है jrf का, लेकिन हाँ ये नहीं है कि अब आप jrf तैयारी करना ही छोड़ दो। जी नहीं, jrf आपके लिए अगर आप का गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में नहीं एडमिशन होता है तो इसका ये बेनिफिट मिल जाता है कि आपकी एक तरह से ये लगा लो कि आपकी जो भी हो जाती है, क्योंकि लगभग थर्टी फाइव प्लस अमाउंट इसमें मिलता है, जो कि किसी क्लर्क की सैलरी से कम नहीं है। और उससे आपकी फ़ीस सबमिट होने के बाद भी आपके बहुत सारे खर्चों के लिए आपके पास पैसे आ जाते हैं। तो अपनी तैयारी कीजिएगा, क्योंकि और नेट में फ़ेलोशिप नहीं मिलती है। कई स्टूडेंट्स ये भी पूछते हैं कि मैम क्या नेट में फ़ेलोशिप मिलती है? जी नहीं, नेट में फ़ेलोशिप नहीं मिलती है, jrf में फ़ेलोशिप मिलती है। उसके साथ साथ जो एंट्रेंस एग्ज़ाम में टॉपर्स होते हैं उनको फ़ेलोशिप मिलती है। वो अलग अलग क्राइटेरिया होता है यूनिवर्सिटीज़ के अकॉर्डिंग। तो आप अपनी पूरी हंड्रेड परसेंट से लगन से तैयारी कीजिए और jrf आपका पक्का निकल के आएगा। So thank you so much and और अगर हमारे वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर कोई क्वेरी है आपकी तो आप कमेंट सेशन में बताइएगा, हम तुरंत आपको रिप्लाई देंगे। Thank you.